मौद न्यूजेटीन मौद न्यूजेटीन में आपका स्वागत है मैं हूँ युग राज। इस वक्त खरे हैं हम मुंगेर जिला के व्याइपी महला करने वाला बड़ी वजार के अंतरगत बड़ी वजार में हैं और वाड़ नंबर ये कितना है 27 नंबर वाड़ में खरे हैं मनुष्य के लिए तीन चीज बहुत अवसक्य होती है रोटी कप्रा और मकान यह हर इंसान के लिए यह ज़रूरी है सरकार बरे बरे वादे अड़र्टाइजमेंट के तौर पे करते हैं बरे बरे अड़र्टाइजमेंट उनकी आती है लेकिन ग्राउंड रिपोर्टिंग में वो मात्र सुन्य दिख रहे हैं अब इसी कर्म में हम यहां खरे हैं आप देख सकते हैं यहां पर बडिवजार के 27 नंबर वार्ड में खरे हैं सरकार की बहुत सारी योजना है जिसमें की प्रधान मंत्री अवास योजना है प्रधान मंत्री उज्वला योजना है और साथ नियोजना में भी नल जल कल गली मोह और सब चीज यह सब योजनाएं सरकारद्वारी बनाई गई है जो कि अब यहां पर यहां ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हुए दिख रही है कि यह कागजी तोर पर कागजी घोरे के तरह सावित हो रही है इसी कर्म में हम लोग कल देश का 26 जनवरी है और गंतंतर दिवस मनानी की ओर जा रही है फिर भी हमारे संविधान के तहट हमारे यहां की जनता और भारत की जो नागरिक हैं बहुत सारे सरकार की सुग्धाओं से बंचीथ है इसी कर्म में हमारे यहां एक ग्राउंड रिपोर्टिंग में यह देखने को आया है यहां की रिपोर्टिंग आ में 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 इसे जानने का कोशिष करूंगा इनके साथ क्या हुआ है जो मैं यहां ग्राउंट रिपोर्टिंग के सरकार की बहुत सारी योजना है जैसे सरकार की योजना में आती है इंद्रावास योजना है प्रधान मंत्री योजना जिसको कहते हैं उज्वला योजना है प्रधान मंत्री स्वास्थ कार्ट योजना है फिर आप क्या कहता है उनकी बहुत सारे यसे योजनाएं है जैसे रास में मिला था 50 रुपिया क्या चीज के लिए इंद्रावास योजना आपको मिला था ठीक है इंद्रावास योजना आपको मिला तो यहां इंद्रावास योजना में कितना सहरी चेतर में कितना सरकार देती है मकान बनाने के लिए ब्रौविया दोलाक रूपिया अपका इंद्रावासी ओजना कब सुक्र talkin 10 फीन अगले साल आपको उ looks उनके यहां आपको उनके जो चार हम जहां तक जानते हैं कि चार किस्तों में 165 वास्जार सब्सक्राइब करके दी जाती है क्या उसमें से आपको पैसा सरकार के दुवारा मिला जनवरी में पचास मिला अगस्त में एक लक्त रुबिया अभी आधूरा काम बचा हुआ है मेरा मेरा काम पूरा नहीं हो रहा है यहां तक मैं आपके हाथ में कागश देख रहा हूं कि आप प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को भी अपनी सिकाइट का आप यहां से रेष्टी कि यह उस पर भी कोई सुनवाई नहीं हुए मैं चैनल के माधियम से प्रधान मंत्री मोहदे तक आपकी बात को रखूंगा कि वहां से जो लंबे-लंबे मन की बात करते हैं और यहां मन की बात यहां खुखला सावित हो रही है देखने दिया आप मने यह आपको नगर निगम के द्वारा कागज यह स्विकृति लेटर है यह देखे पेपर में भी छपबाया है और इसमें किलियर लिखा हुआ प्रधान मंत्री अवासियोजिना में नाम आने के बाद अब तक नहीं मिला लाव चार किस्तों में लावों को मिलती है रासी हम रोज नगर दिगम दोड़ रहा हैं और नगर आएक को भगा दिया कि क्या हुआ ट्रांसवर्ट हुआ कि क्या हुआ हमको पैसा नहीं मिल रहा अब तक बेगार किराय के में रह रहे हैं हमको पैसा चाहिए घर मननाना है आपनी दुकान करके जीवन यापन करते हैं और यह अभी अपनी मकान तोरकर मकान आधह यो सरकार के दुवारा पैसा दिया जाता है प्रदान मंत्री अवासी योजना के अंतरगत उसमें इन्होंने आधा काम को कम्प्लीट कर चुका है और अभी किराये के मकान में रह रहे हैं लेकिन रोज आजकल और आजकल करके ये नगर निगम परसासन द्वारा इनकी जो सेसरासी बची हुई है वो देने में आनाकानी की जारी है जिससे यह गरीव स्थंड के वागजूद आज रोड पर खरें हैं मैं केमरा मेंन से कहूंगा कि यह गरीव का आप यह टाली दिखाई है यह टाली पर दुकांदारी करकर यह अपनी जीवन यापन छोटे-छोटे बच्चों के साथ करते हैं यह सरकार की बेवस्थ पतनी हुई क्या आपके साथ सरकार की बहुत सारी योजिना आती है जैसे स्वास्तकाड है इंद्रावास अभी तो ठीक है आपकी प्रधान मंत्री इंद्रावास का योजिना में आपको पैसा नहीं दे रहा है इसका मतलब यहीं हो रहा है कि वो लोग कुछ मांग रहे हैं लेकिन दे रहा है नगर निगम लेकिन पैसा नहीं दे रहा है आप देख सकते हैं इस गरीव की व्यथा को आप देख सकते हैं बरे बरे लोगों को सुनने के लिए बरे बरे अधिकारी बैठे हुए इस गरीव की सुनने के लिए हमारे जैसे ही इलेक्ट्रोनिक मीडिया इन आपको भी सरकार की बहुत सारी योजना है जैसे प्रधान मंत्री इंद्रावास योजना है चाहे उज्वला योजना है चाहे प्रधान मंत्री स्वास्तकार काड है और प्रधान मंत्री का राशन काड है यह सब सब योजना और मुख मंत्री को अभिहार की सुषासन की सरकार की साथ निश्चय योजना है जो इसमें कर्वों की रूपिया की लूट और बंदरबाट हो रही है उसमें यह सहरी छेत्र में खासकर के 27 नंबरवाड में क्य क्या है लो वह कहते हैं कि आप अपरी आपनी आप सून सकते हैं देख सकते हैं इसी करमें यहां पर और एक गरीव और लाचार लगा है आपका नाम क्या हुआ भी हारी हुआ आप कहां रहते हैं रोट पर रहते हैं आप मतलब माबाप हैं क्या नहीं इसे खाते कमाते हैं आपको जो सरकार की योजिना है उसमें से क्या-क्या नहीं मिला है कुछरा कालने कुछ आप देख सकते हैं इस विखारी को मतलब ये बच्चा sizzle और यहीं का रहने वाला है माबाप की साया इसके माथे पर से उटका यह गरीम इना इसको तो राशन काड़ है ना तो इसको और या utah incardt रहने की वेवस्था और हमारी देश कांति हैं चन पर मकान बनाने जा रहे हैं तो यहां बनाने जा ने रहें और कल घंतंत्र दिवस्त की सम départ कर रहे हैं और गरीबों को सुनने के लिए कोई भी नहीं Зब्दिंद पर मेरा कहूंगा कि अधर यह ठोड़ा में अदर वहीं दिखाईए और दिखाईए・ और पूरे ayam मोहला में हर जगा पके की मकान के बीच में खपरे का मकान है यह दिखाता है चिराक तले अंधेरा को प्रतीत करता है आप यहां से मैं केमरामेन को कहूंगा कि यहां से आप दिखाए इस धर्थी का यह मुखमंतरी की साथ निश्चय योजना कि यह है राजी यह रोड देख ल रही है यहां से एक वर केम्रामेन से कहूंगा कि आप चारो वगल इस जगा को आप दिखाएं और मैं यहां के ग्राउंड रिपोर्टिंग से माननी है यहां के जिला दिकारी और बैठे हुए राजिये में जितने भी पदाधिकारी और मंत्री और मुखमंत्री और बिहार के मुखमंत्री आला अधिकारियों को यहां ग्राउंड रिपोर्टिंग के माधियम से दिखाना चाह रहा हूं कि हकिकत क्या है बरे बरे होडिंग और बरे बरे एड़ाइजमेंट करने से गरीब कपेट नहीं पलता है और नहीं उसकी बातों का उसका समाधान का निदान होता है आप इस समय देख रहे हैं कि मैं बरीवजार के 27 नंबर वाड से जो कि सहर का सब से बी आईपी मोहला का आ जाता है यहां पर डॉक्टर और यहां पर सब बी आईपी लोग यहां पर रहते हैं उस जगह से मैं ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहा चाहता हूं आप देख रहें मौर्ज यूजेटीन में बने रहे हैं मैं हूं यूबराज कर दो